February माह में ग्रहों का राशि परिवर्तन इस बार 12 राशियों के लिए भी बहुत हलचल मचाने वाला रहेगा। बुध का 1 फरवरी को मकर राशि में प्रवेश और इसी के साथ 5 फरवरी को मंगल का भी मकर राशि में प्रवेश दोनों ग्रहों के लिए एक नई तरह की ऊर्जा भी पैदा करेगा। कुछ राशियों के लिए समय बहुत अच्छा होने वाला है क्योंकि बुध का राशि परिवर्तन बुद्धि प्रभावित करेगा और बहुत बड़ा एक नेटवर्क खड़ा करने में कई लोगों की बड़ी सहायता करेगा। वहीं मकर राशि में जो परिवर्तन मंगल का होगा ये बहुत सारे लोगों के लिए पराक्रम और क्षमताओं बढ़ाने वाला होगा। साथ ही कुछ लोगों के लिए ये समय बहुत ही सावधानी से गुजारने वाला होगा। ग्रहों के इस राशि परिवर्तन से होने वाले आपके जीवन की हलचल में क्या उपाय आप खास कर सकते हैं जानने के लिए बने रहे अंत तक वीडियो में, क्योंकि सारी बारह राशियों का आपको डिटेल में मैं बताने वाली हूं कि क्या और कैसे प्रभाव होंगे और क्या उपाय आपको करने चाहिए जिससे दोनों ग्रह आपके साथ जाएंगे और आपकी राशि भी। मेष राशि अपने आप में एक फायर एलिमेंट की राशि है और वहीं मंगल का मकर राशि में प्रवेश यानी कि बहुत सारे नए परिवर्तन देगा। जितना ज्यादा आप क्रोध करेंगे उतना ही आपके लिए बड़ी समस्याएं पैदा करने वाला फरवरी माह हो सकता है। लेकिन मेष राशि वाले यदि अपने गुस्से पर नियंत्रण करके सही निर्णय लेने की कोशिश करेंगे, थोड़े ठंडे दिमाग से और अपने बड़ों की सलाह मानेंगे, तो आपके लिए फरवरी में लिए गए निर्णय आपके भविष्य में बड़े पड़ाव साबित हो सकते हैं। वहीं बुद्धि से किया हुआ कोई भी काम आपको बड़े परिणाम तो देगा ही, लेकिन आपकी नेटवर्किंग बढ़ाने में आपकी बहुत मदद करेगा, यानी आपके आसपास के लोग आपकी बुद्धिमत्ता की तारीफ भी करेंगे और आपसे जुड़ना भी चाहेंगे। बिजनेस करने वाले लोगों के लिए यह समय बहुत ही अनुकूल होगा। आपके द्वारा लिए गए निर्णय जो कि सोच समझ के आप अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करेंगे, नई स्किल्स पे आप या नई टेक्नोलॉजी पे आप जो खर्च करेंगे वो आपको बहुत अच्छे परिणाम देगा। नौकरी करने वालों के लिए प्रमोशन के योग तो हैं, लेकिन बड़े बदलाव का यानी आप जहां काम करते हैं इससे और बड़ी कंपनी में भी जाने के आपके योग बन सकते हैं। यदि आप लंबे समय से प्रयास कर रहे हैं तो वो सफलता आपको फरवरी माह में मिल सकती है। मेष राशि वालों के लिए एक खास बात यह भी होगी कि हो सकता है किसी ट्रेनिंग प्रोग्राम के कारण या किसी तरह की कोई नई गतिविधि सीखने के लिए आपको बाहर भी जाना पड़े। आप जहां अभी काम करते हैं ये जगह छोड़ के आपको कुछ समय के लिए नई चीजें सीखने की बड़ी कोशिश करने से और नई सफलता मिलेगी जो आपके सीवी को और अपग्रेड करेगा। स्टूडेंट्स के लिए भी ये समय बहुत अच्छा होगा। मेष राशि वाले जो भी स्टूडेंट्स गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनका पराक्रम और उनकी बुद्धि दोनों मिलकर एक नए तरह की सौगात उनको दे सकता है। फिर कहूंगी यहां पर कि आप अपनी क्रोध पर और आलस्य पर जितना नियंत्रण रखेंगे उतना ही ये समय आपके लिए स्वर्णिम हो सकता है। यानी फरवरी में की गई तैयारी आपकी बहुत जबरदस्त तरीके से नए परिणाम आपके लिए लेकर आएगी जो बहुत ही सुखद होने वाले। एक सेंस ऑफ प्राइड की आपकी फीलिंग होगी। लेकिन जो मंगल और बुध का परिवर्तन है इस समय पर यदि किसी बुरी लत के चक्कर में आप पड़ गए, जैसे अल्कोहल या किसी और तरह की लत में आप पड़ गए, तो इससे छूटना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि दोनों बिल्कुल विपरीत गुण वाले चीजें आपके साथ होंगी। जैसे मैंने आपको बताया कि मंगल जो है वो फायर एलिमेंट है और जो राशि है जिसमें परिवर्तन हो रहा है ये वाटर एलिमेंट है। ये चीज आपके जीवन में उस तरह के परिवर्तन देगी, आपके एक गलत निर्णय से, एक असावधानी से आप किसी तरह के बेकार के चक्कर में भी पड़ सकते हैं और समय बर्बाद हो सकता है। स्टूडेंट्स को विशेष ख्याल रखना है। गृहिणियों की बात करें तो गृहिणियां शॉपिंग से रिलेटेड या अपने घर को सजाने से रिलेटेड कुछ नए डिसीजंस अपने घर के लिए, परिवार के लिए ले सकती हैं। वहीं आप बहुत लंबे समय से यदि किसी तरह की नई तैयारी कर रहे हैं, किसी तरह की नई स्किल्स को सीख रहे हैं, उसके परिणाम आपको और उसके कारण आपको बहुत मान सम्मान मिलेगा, यानी परिणाम पॉजिटिव आएंगे। मेष राशि वालों के रिश्तों में बड़े परिवर्तन इस फरवरी देखने को मिलेंगे। जो लोग बहुत ज्यादा क्रोध या क्रोध पे नियंत्रण की स्थिति नहीं कर पाते हैं, ऐसे लोगों के अपने उनसे रूठ जाएंगे और उनको मनाने में उनको बहुत ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। मैंने फिर से कहा, यदि मंगल आपकी कुंडली में बहुत अच्छे नहीं बैठे और ऐसे समय में क्रोध में आपने कोई निर्णय ले लिया तो इसका हर्जाना आपको आपके भाग्य से भी चुकाना पड़ सकता है। इसीलिए अपने हर शब्द को बहुत काबू में रखिए। यह समय बहुत अच्छा है अपनी इंटरनल प्रैक्टिसेस को बढ़ाने का, अपने आप पे, स्वयं पे बहुत ज्यादा बुद्धि का प्रयोग करके अपने निर्णयों को लेने का। इसीलिए मंगल और बुध का जो गोचर है मेष राशि के लिए शुभ तो है, लेकिन जितने ज्यादा आप अपने बुद्धि से प्रयोग करेंगे, सोच समझ के स्थिरता के साथ निर्णय करेंगे, उतने अच्छे परिणाम आपको मिलेंगे। यदि हम उपायों की बात करें तो जिन लोगों को बहुत क्रोध आता है, ऐसे सभी लोगों को भगवान शिव पर ठंडे जल से अभिषेक करना चाहिए। इससे आपके जो राशियों में परिवर्तन ग्रहों के हो रहे हैं ये आपके लिए बहुत अनुकूल हो जाएंगे। वहीं गणपति जी की आराधना करनी चाहिए और गणपति जी को बुधवार के दिन, जितने भी बुधवार फरवरी माह में आते हैं, उसमें आप हल्दी की गांठ की ग्यारह हल्दी की गांठ की माला बनाकर भगवान श्री गणपति को अर्पित कर सकते हैं और ये आपके जीवन में बहुत ही बुद्धिमत्ता लेकर आएंगे, साथ ही धन वृद्धि भी करेंगे। वृषभ राशि वालों के लिए भी मंगल और बुध का मकर राशि में गोचर एक तरह से बहुत अच्छे परिणाम तो लेकर आया ही है, लेकिन आपको स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखना है। यदि महीने की शुरुआत में ही आप एक हेल्दी रूटीन फॉलो करना शुरू कर देते हैं तो आपको आने वाले समय में स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याओं का सामना करने में आसानी होगी या समस्याएं पैदा ही नहीं होंगी। इसीलिए वृषभ राशि वालों के लिए कुछ विशेष ख्याल रखने के लिए आखिरी में मैं आपको पूरी सलाह दे दूंगी। वृषभ राशि वालों के लिए बिजनेस में बहुत खास होने वाला है, क्योंकि यदि पिछले आपने कोई इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं उसका फायदा इस महीने में आपको बड़े तौर पर दिखाई देगा। नए इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग या जमीन खरीदी की आप प्लानिंग कर रहे हैं, किसी तरह का लैंड में आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वो आपके लिए बहुत बड़ा फायदेमंद सौदा हो सकता है। लेकिन शेयर मार्केट में जो भी इन्वेस्टमेंट करें किसी जानकार की सलाह लेकर ही करना चाहिए। नौकरी करने वालों के लिए स्विच करना या परिवर्तन करना कंपनी में बहुत ज्यादा लाभकारी या शुभकारी नहीं होगा, लेकिन आप यदि बहुत लंबे समय से किसी प्रमोशन का इंतजार कर रहे हैं तो फरवरी में उसका इंटीमेशन आपको जरूर मिल जाएगा।
हालांकि ये जो ग्रोथ होगी फाइनेंशियली आपके एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग नहीं होगी, इसीलिए जो भी स्विच करने के बारे में आप सोच रहे हैं इस ग्रहों के परिवर्तन के बाद करें, यानी फरवरी माह के बाद करें। हाँ, आप इसमें तैयारी जरूर कर सकते हैं। कोई नई चीज सीखने की यदि आप सोच रहे हैं या अपनी और स्किल्स को अपग्रेड करने के बारे में विचार कर रहे हैं तो बहुत अच्छा होगा। जितना टेक्नोलॉजी का यूज बिजनेस करने वाले लोग अपने बिजनेस में करेंगे उतना ही बड़े लाभ आपको दिखाई देंगे। इसके साथ ही आप यदि स्वास्थ्य को लेकर बहुत ज्यादा पहले से चिंतित हैं तो ये महीना आपकी चिंताओं को कम करने वाला तो रहेगा, लेकिन शर्त यह है कि आपको अपना ख्याल खुद भी रखना पड़ेगा। जिस तरह से कंसल्टेशन की जरूरत है यदि आपको डॉक्टरों के तो जरूर करना चाहिए, क्योंकि ये महीना आपको स्किन से जुड़ी हुई या बालों से जुड़ी हुई कोई बड़ी समस्या भी दे सकता है। महिलाओं के लिए ये राशि परिवर्तन एक तरह से कुछ नए निर्णय लेने के लिए रिलेशनशिप में हो सकता है। रिश्तों को, व्यवहार को बहुत अच्छा बनाने वाला तो होगा, लेकिन साथ ही आपको पेशेंस रखने की बहुत जरूरत पड़ेगी। आपने अभी तक जो भी चीजें की हैं अपने रिश्तों में उन सभी के डिलीवरेबल्स का इंपैक्ट आपको अब दिखने लगेगा। स्टूडेंट्स की बात करें तो जिन्होंने बहुत लंबे समय से गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी की है या जो स्टूडेंट्स किसी तरह की जॉब के लिए या विदेश जाने की तैयारी के लिए अपने पेपर फॉर्मेलिटीज को कंप्लीट करना चाहते हैं, उनके लिए समय बहुत उत्तम है। फरवरी में कुछ बड़ी अपॉर्चुनिटी स्टूडेंट्स को अपने करियर से रिलेटेड जरूर मिलेगी। वृषभ राशि वालों को फरवरी के महीने में पूरे महीने यदि भगवान शिव की आराधना करते हैं, शिव मानस पूजा का पाठ करते हैं और भगवान शिव के मंदिर में आप बेलपत्र अर्पित करते हैं तो आपके लिए ये बड़ी शुभता लेकर आएगा जीवन में। आपके लिए गए निर्णय बहुत अच्छे और परफेक्ट साबित होंगे। मिथुन राशि वालों के लिए मंगल और बुध का मकर राशि में गोचर बहुत अच्छे शुभ परिणाम लेकर आया है, क्योंकि यदि आप बहुत लंबे समय से किसी आर्थिक समस्या से जूझ रहे हैं तो आपके लिए यह समय बहुत उत्तम रहेगा। वो लोग जो बहुत लंबे समय से कर्ज में फंसे हुए हैं या किसी तरह की लोन की प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं, ऐसे लोगों के लिए कई नए अवसर आएंगे लोन चुकाने के, क्योंकि आपकी आय इस माह में बढ़ने वाली है। नौकरी से जुड़े लोगों के लिए काफी स्थिरता का समय है। वहीं जो लोग व्यवसाय कर रहे हैं उनको एक नए तरह के डिसीजन लेने पड़ेंगे। इस समय आपको आपके स्टाफ से और आपके आसपास आपके रिश्तेदारों से भी सहयोग मिलने की उम्मीद है। जिस तरह से मंगल आपके पराक्रम में वृद्धि करेगा, आपकी कही हुई बात लोग मानेंगे और ये चीज आपको नई अनुकूलता और कॉन्फिडेंस देगा। वहीं आप अपनी बुद्धि के प्रयोग से कुछ ऐसे डिसीजन लेंगे जिससे लोग आपसे जुड़ना भी चाहेंगे और साथ ही आपके नेटवर्क में बढ़ोतरी होगी। आपका कुछ नए लोगों से ऐसा सामना होगा जो कि आपके काम को गति देंगे। इसीलिए जो भी आर्थिक समस्याओं से जूझ रहे हैं उसमें आपको बहुत ज्यादा यहाँ हेल्प मिल सकती है। बुध का राशि परिवर्तन आपके पुराने लिए गए गलत निर्णयों को भी इस समय में सही करने की, आपको नए समाधान देने की क्षमता रखता है। यदि आपने ऐसे समय में भगवान गणपति की आराधना कर ली तो आप बहुत सारे पुरानी दिक्कतों को भी इस समय में सुलझा पाएंगे। इसलिए मिथुन राशि वालों के लिए फरवरी माह बहुत महत्वपूर्ण रहेगा इस गोचर के साथ।
इनफैक्ट आप लोग अपने पराक्रम में भी स्वतः ही वृद्धि कर लेंगे, क्योंकि जिस तरह से आप डिसीजन लेंगे और उसको काम करने के लिए यानी इंप्लीमेंट करने के लिए भी आगे बढ़ेंगे, ये स्वतः शक्ति या सेल्फ मोटिवेशन आपको बहुत अच्छे परिणाम आने वाले समय में देने वाला है। स्वास्थ्य को लेकर इस माह में आपको बहुत अनुकूलता दिखाई देगी। पिछली भी कोई पुरानी बीमारी यदि लंबे समय से चली आ रही है तो फरवरी माह आपको राहत देने वाला रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए यह समय बहुत अच्छा रहेगा। किसी नए लोगों से मिलकर आप जिस तरह से अपनी तैयारी करेंगे या जो भी कमी आपको लग रही थी अभी तक, वो सारी कंप्लीट होने के रास्ते आपको नजर आने लग जाएंगे। मिथुन राशि वालों के लिए ये माह रिश्तों को लेकर भी बहुत महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि आप नए लोगों से तो जुड़ेंगे, पुराने लोगों के साथ भी आपके संबंध बहुत मजबूत होंगे। विवाह योग्य जो भी लोग हैं उनके लिए जो रिश्ते आएंगे वो बहुत अच्छे होंगे और इस माह में कई लोगों के गठबंधन भी होंगे। इतनी सारी सकारात्मकता के साथ उपाय की बात भी कर ली जाए, क्योंकि मिथुन राशि वाले किसी भी बड़ी परेशानी में फंसे हैं तो फरवरी माह का अच्छा उपयोग कीजिए। फरवरी माह में भगवान शिव की जितनी आराधना आप करेंगे उतना आपके जीवन में सुख समृद्धि और स्वास्थ्य में वृद्धि होगी। आपको करना सिर्फ इतना है कि हर सोमवार को पंचामृत से अभिषेक पूरे फरवरी माह में आप भगवान शिव का कीजिए। इसके साथ ही शिवरात्रि का समय भी आएगा, उस समय आप पूरा व्रत कीजिए। ये माह आपके लिए बहुत विशेष हो जाएगा नए निर्णय लेने के लिए और जीवन में नई समृद्धि लाने के लिए। फरवरी माह में होने वाले मंगल और बुध के राशि परिवर्तन कर्क राशि वालों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। आपका अति संवेदनशील व्यवहार या नेचर आपके लिए इस माह में पॉजिटिव होने वाला है। अभी तक कई बार आपने अपने रिश्तों में सुना होगा कि आप बहुत ज्यादा सेंसिटिव हो, लेकिन इस माह में यदि आपने आपके रिलेशनशिप्स को मजबूत करना है तो आप मान लीजिए फरवरी आपके लिए परफेक्ट है। इस माह बसंत पंचमी भी आ रही है और इसीलिए कर्क राशि वालों के लिए ये समय और महत्वपूर्ण होगा अपनी बुद्धि को अपने इमोशंस के ऊपर रखने के लिए। यानी आप जो हमेशा सुनते आए हैं लोगों से, वो डिसीजन नहीं लेकर आप अपनी बुद्धि को ज्यादा आगे रखें। नौकरी करने वालों के लिए बहुत खास होगा, क्योंकि आप जिस जगह पे बहुत परेशान हो रहे होंगे काम करते हुए या आपको मोनोटोनस फील हो रहा होगा, वहीं नई अपॉर्चुनिटी मिलेगी। यानी हो सकता है आप जहां काम कर रहे हैं यहाँ आपका स्थानांतरण हो या फिर आपको नई कंपनियों से कुछ अच्छे ऑफर मिले जिनको एक्सेप्ट करना आपके लिए बहुत अच्छा शुभ मंगल होगा। इसी तरह से बिजनेस करने वालों के लिए जो नई प्लानिंग आप कर रहे थे इन्वेस्टमेंट की, वो इस महीने में इंप्लीमेंट भी कर सकते हैं। हालांकि आपको व्यापार में यदि किसी को अपना साझेदार बनाना है तो उसके लिए आपके लिए फरवरी माह कर्क राशि वालों के लिए बहुत अच्छा होगा, जो राशि परिवर्तन या गोचर हो रहा है। इन्वेस्टमेंट की जब हम बात करते हैं तो फरवरी माह बहुत सारे कर्क राशि वालों के लिए नए फायदे देने वाला रहेगा। भूमि या कंस्ट्रक्शन से जुड़े हुए कोई नए फैसले आप इस माह में ले सकते हैं जो लंबे समय से रुके हुए थे। यदि कोर्ट केस से रिलेटेड कोई लीगल इश्यूज भी आपने फेस किए हैं तो इस माह में आपको उसमें राहत मिल सकती है। कर्क राशि वालों के लिए हेल्थ के लिए फरवरी माह बहुत अच्छा रहने वाला है। हालांकि आपको कोई हार्मोनल डिसबैलेंस की यदि प्रॉब्लम पहले से चली आ रही है तो उसके लिए आपको डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी चाहिए। स्टूडेंट्स, इस महीने में किसी तरह के प्रेम संबंधों में ना पड़ के अपनी पढ़ाई पर जितना फोकस करेंगे उतना समय आपका स्वर्णिम हो जाएगा, क्योंकि ये समय आपको बचाना है। इसी समय आपकी पढ़ाई के लिए अनुकूलता बढ़ती चली जाएगी, आपको गाइडेंस मिलेगा और उस गाइडेंस को आप यदि फॉलो कर पाते हैं तो आपके लिए जीवन में नए रास्ते भी खुलेंगे। नौकरी के लिए बहुत लंबे समय से यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो इस माह में की गई तैयारियां आपके लिए पॉजिटिव भी साबित होंगी और साथ ही आपको परिणाम देने वाली भी होंगी। आप अपने परिवार वालों को एक सेंस ऑफ प्राइड की फीलिंग इस माह में दे सकते हैं, लेकिन आपको जबरदस्त मेहनत करनी होगी और दिखाना होगा जिसके लिए आप तैयार हो रहे हैं, क्योंकि इस माह में मंगल आपका बहुत मजबूत है और ये मंगल जो मजबूत हो रहा है इसके लिए आपको हनुमान चालीसा का पाठ बैठकर स्थिर होकर एक जगह पर एक ही समय पर करने से आपके जीवन में बहुत सारी चीजें पॉजिटिव आपको दिखाई देने लगेगी यदि आप लगातार करते हैं। और इसके जितने भी नियम हैं हनुमान चालीसा के, इनको यदि पालन किया जाता है तो ये माह कर्क राशि वालों के लिए एक नया गेम चेंजर भी साबित हो सकता है। सिंह राशि वालों के लिए फरवरी माह बहुत सारे गेन लेकर आया है, लेकिन कुछ विशेष सावधानियों के साथ यदि आप अपने गुस्से पर कंट्रोल कर लेते हैं, अपने शब्दों पर, अपने ईगो पर कंट्रोल करेंगे तो ये महीना आपके लिए बहुत अच्छे परिणाम देने वाला साबित होगा। खास बात यह है कि जब मंगल अपना राशि परिवर्तन मकर की तरफ करेंगे और ऐसे समय में बुध का भी परिवर्तन हो चुका है, तो जितना डिसीजन आप अपनी बुद्धि से लेंगे या किसी तरह के पुराने रुके हुए कामों में भी आपको मल्टीपल गेन होने की संभावनाएं पैदा हो रही है। डिसीजन यदि आपके बिजनेस से जुड़े हुए हैं तो किसी बड़े का सपोर्ट जरूर लीजिए। किसी भी तरह से छोटे रूप में भी यदि किसी बड़े व्यक्ति का आपने सपोर्ट लिया तो इससे आपका सूर्य और गुरु दोनों मजबूत होगा और आपका लिया गया डिसीजन आपको बड़े फाइनेंशियल गेन कराएगा। वहीं आपके रिलेशनशिप में यदि किसी तरह की परेशानियां लंबे समय से चल रही हैं, ऐसे में आप किसी की मध्यस्थता के साथ उन चीजों को ठीक कर सकते हैं। यदि आप नौकरी के लिए बहुत लंबे समय से किसी तरह से भी परेशान हो रहे हैं तो ऐसे लोगों को जहां हैं वहीं स्थिर रहने की सलाह दी जाती है। ग्रहों परिवर्तन के समय पर कोई बड़े चेंज करने के निर्णय बहुत ज्यादा मत लीजिए। ऐसे लोगों को प्रॉपर्टी में भी बहुत बड़े निवेश करने से पहले डॉक्यूमेंट्स को बहुत अच्छे से चेक करना चाहिए। ये महीना डिजिटली बहुत ज्यादा बड़े ट्रांजैक्शन करने का नहीं है, बड़े खर्चों से बचने के लिए ये माह है फरवरी सिंह राशि के लिए। यदि आप ऐसी कोई गलती करते हैं तो उसके पहले आप चीजों को अच्छे से देख लें, क्योंकि ये गलती बाद में आपको क्या परिणाम देगी ये सोचने योग्य होगा। इसी के साथ रिश्तों में भी आपकी कहा सुनी या किसी तरह की परेशानी चल रही है, उसमें आप यदि अपने आप को सरेंडर करके चीजों में आगे बढ़ते हैं तो वो आपके लिए पॉजिटिव कदम होगा लंबे समय में। स्टूडेंट्स के लिए ये माह ज्यादा मेहनत करने का जरूर रहेगा, लेकिन ये परिणाम देने वाला भी। जिन अपॉर्चुनिटीज का वेट कर रहे थे वो सारी अपॉर्चुनिटी फरवरी माह में आपको देखने को मिलेगी, या फिर कुछ ऐसा भी हो सकता है जिसके लिए आपने मन में विचार किया है और अभी तक किसी से जिक्र नहीं किया है, क्योंकि इस महीने में मंगल और बुध की जो तार्किक शक्ति है वो सिंह राशि वालों के लिए बड़ा पॉजिटिव रिजल्ट देने वाली है। महिलाएं अपने रिश्तों को लेकर यदि बहुत कॉशियस हैं तो उन्हें अपने लिए और ज्यादा चीजों को मल्टीपल करने की आवश्यकता पड़ेगी। यानी आप जो भी सोर्स ऑफ इनकम के बारे में अपने रिश्तों से रिलेटेड चीजों में सोच रहे हैं उसमें आगे बढ़िए और अपने स्किल्स को बढ़ाइए। आप यदि ऐसी कोशिश करते हैं तो आपके लिए ये वाला महीना खास परिणाम लेकर आया है। सिंह राशि वालों को फरवरी माह में हेल्थ से रिलेटेड हड्डियों के इशू में कोई संभावना दिखाई दे रही है, इसीलिए वाहन चलाते समय भी सावधानी रखिए और साथ ही इस महीने में आप किसी भी तरह से विटामिन डी की कमी अपने शरीर में मत होने दीजिए। इसको लेकर जो भी सावधानी आपको रखनी है, जो मेडिकेशन मेडिटेशन करना है, उसका बहुत ध्यान रखिए। सूर्य की रोशनी या आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करना आपके लिए बहुत अच्छा एक उपाय के तौर पर होगा। वहीं भगवान श्री हनुमान की साधना करना भी आपके लिए बहुत पॉजिटिव चीजें लेकर आएगा। कन्या राशि वालों के लिए फरवरी माह थोड़ा सा क्रोध भरा रहेगा। हो सकता है कि ये अननेसेसरी चीजों पर भी आपको गुस्सा आने लगे, इसीलिए आपको इस महीने के शुरुआती दौर से ही मेडिटेशन शुरू कर देना चाहिए। गहरी सांस लीजिए और थोड़ा प्रकृति के साथ रहें। कन्या राशि वालों के लिए महीना बड़े डिसीजन लेने के लिए तो है, लेकिन आप इन डिसीजंस को लेने के पहले एक बार खुद ही सोचिए और यदि कोई परिणाम आपको अपने अनुकूल नहीं लगता है तो उसको पॉज कर दीजिए, क्योंकि ये माह आपको भविष्य में बड़े परिणाम देने के लिए बना है। वहीं आपके गलत निर्णय पर आपको किसी तरह की परेशानी में भी डाल सकता है, इसीलिए सोच समझ कर लिए गए निर्णय आपको बहुत ज्यादा प्रभावित करेंगे। कन्या राशि वालों के लिए बुध का मकर राशि में परिवर्तन स्थिरता देने वाला होगा। जो लोग बहुत ज्यादा ओवरथिंकिंग की परेशानी से जूझ रहे थे कन्या राशि वाले, ऐसे सभी लोगों को ये महीने थोड़ी सी राहत मिल सकती है। यानी आप कुछ बड़े अच्छे डिसीजन ऐसे लेंगे अपनी लाइफस्टाइल में या अपने रिश्तों में, जिससे कि ओवरथिंकिंग की प्रॉब्लम से आप बचेंगे या कम होगी। ऐसे लोगों को यदि सोने में परेशानी हो रही है या स्वास्थ्य से जुड़े कोई बड़े मुद्दे पे आप बहुत लंबे समय से परेशान हैं, उसमें आपको राहत मिलने वाली है। लेकिन नौकरी से जुड़े हुए किसी भी डिसीजन को लेने के पहले एक बार किसी व्यक्ति की सलाह या अपने खुद के ही कॉशियस को ठीक से सोच कर और फिर निर्णय लीजिए। इस महीने में लिया हुआ यह निर्णय बाद के परिणामों को बहुत ज्यादा प्रभावित करने वाला है। बिजनेस में आप यदि किसी तरह से नेटवर्किंग का काम कर रहे हैं या किसी तरह से बहुत एक एक्स्ट्रा एक्सपांशन की कोशिश करेंगे इस माह में तो वो बड़े सकारात्मक परिणाम देने वाला है। यानी आप एक रिस्क मैनेजमेंट देखते हुए चीज़ों को अपने बिजनेस में अप्लाई भी कर सकते हैं। नौकरी से जुड़े हुए लोग जो विदेश जाने की तैयारी कर रहे हैं या कोई नए प्रोजेक्ट के लिए बहुत लंबे समय से प्रयास कर रहे हैं, उन लोगों के लिए ये माह बहुत अच्छा है। आपको अपने मैनेजमेंट से या अपने सीनियर से इस बारे में बात भी करनी चाहिए, क्योंकि ये माह कन्या राशि वालों के लिए स्थानांतरण का या स्थान परिवर्तन का भी दिखाई दे रहा है। जिन लोगों को अपने बिजनेस में कोई नई ब्रांचेस खोलनी है वो भी ये काम कर सकते हैं। रिलेशनशिप को लेकर कन्या राशि वालों का ये माह थोड़ा सा स्थिरता वाला होगा। पुराने टूटे हुए रिश्तों में भी थोड़ी बहुत बातचीत शुरू हो सकती है। कन्या राशि वालों के स्वास्थ्य को लेकर इस माह में कोई बहुत बड़ी परेशानी दिखाई नहीं दे रही, लेकिन छोटी-छोटी चीजों से आपके काम स्टक हो सकते हैं या आप ऐसा फील करेंगे कि मैं ये काम कल पर टालता हूं। मंगल ग्रह की ऊर्जा को इन्वोक करना और उसको पॉजिटिव सेंस में लेना इस बार कन्या राशि वालों के लिए बहुत पॉजिटिव सिद्ध होगा। इसलिए आपको हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करना चाहिए और सस्वर यानी बोलते हुए करेंगे तो उसके परिणाम बहुत अच्छे आपको दिखाई देंगे। फरवरी माह तुला राशि वालों के लिए बड़े इन्वेस्टमेंट से बड़े गेन करने का है। जो लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं प्रॉपर्टी में या किसी तरह के बड़े निवेश करना चाहते हैं शेयर मार्केट में, उन सारे लोगों के लिए तुला राशि वालों के लिए खास रहेगा फरवरी माह, क्योंकि आपका पुराना इन्वेस्टमेंट तो आपको रिजल्ट देगा ही, लेकिन जो नए इन्वेस्टमेंट आप करेंगे उसमें आपको बड़े गेन इस बार मिलने वाले हैं। लेकिन जब नौकरी की बात कर रहे हैं तो तुला राशि वालों के लिए परिवर्तन बहुत अच्छा नहीं होगा। यदि आप इस माह में किसी तरह का परिवर्तन करते हैं तो उसमें आपकी श्योरिटी और सिक्योरिटी थोड़ी कम हो जाएगी, जबकि बिजनेस में आपके लिए गए डिसीजन आपको बहुत अच्छे परिणाम देने वाले हैं। मंगल का जो परिवर्तन राशि में हो रहा है और उसी तरह से बुध का मकर राशि में आना आपके जीवन में स्थिरता को बढ़ाएगा। जो लग्जरी लाइफ से रिलेटेड आपकी बहुत लंबे समय से चीजें चली आ रही हैं, खर्चे आ रहे हैं, वो सारे और बढ़ जाएंगे, लेकिन उसके साथ ही जीवन में सुविधाओं का सोर्स भी आपके लिए बढ़ जाएगा। वहीं आप किसी को रिश्ते में बहुत लंबे समय से प्रपोज करना चाहते हैं या आपने सोच के रखा है कि इस तरह का जीवन साथी होना चाहिए, तो ऐसे लोग आपके नजदीक या आसपास आपको दिखाई भी देंगे या इस तरह के प्रपोजल आपके लिए आएंगे। विवाह योग्य लोगों के लिए, तुला राशि वालों के लिए फरवरी माह बहुत अच्छा है, क्योंकि आपका प्रेम प्रपोजल भी स्वीकार हो जाएगा और अच्छे रिश्ते की वजह से विवाह के आपके संबंध भी पक्के हो जाएंगे। इसी तरह से जिन लोगों के लिए कुछ लंबे समय से कोई बीमारी से पीड़ित आप चल रहे हैं या आपको लग रहा है कि पैरों से जुड़ी हुई कोई समस्या जिसके कारण बुजुर्ग लोगों को बड़ी परेशानी हो रही तुला राशि वालों को, उनको इस महीने में काफी राहत रहने वाली है, क्योंकि शनि भी आपकी राशि पर जो दृष्टि डालेंगे उससे आपके पैरों से रिलेटेड आपको समाधान मिल जाएंगे।
इसमें दर्द में राहत भी हो सकती है या आपको कोई ऐसा ट्रीटमेंट मिलेगा जिससे कि आप बहुत जल्दी रिकवर करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए यह माह बहुत अच्छा रहेगा पढ़ाई करने के लिए, लेकिन यदि किसी तरह से आप डाइवर्ट होते हैं या आपका बहुत ज़्यादा ध्यान दूसरी चीज़ों की तरफ जाता है तो ये समय बर्बादी के लिए आप बाद में अपने आप को जिम्मेदार भी ठहरा सकते हैं। इसीलिए आप जो भी अनुशासन का पालन करेंगे वो आपको रिजल्ट परफेक्ट देने वाला है। तो अपना डिसिप्लिन मेंटेन करके रखिए, बाकी चीजें आपके लिए बहुत अच्छी होगी। ये माह गृहिणियों के लिए या वो महिलाएं जो बाहर काम करती हैं या घर से भी काम करती हैं और कुछ अर्न करने के बारे में आप किसी नए प्रोजेक्ट पे या किसी नए तरह का इन्वेस्टमेंट करके या पार्टनरशिप में कोई काम करना चाहती हूँ, उन सबके लिए ये माह बहुत अच्छे परिणाम लेकर आया। खास करके जो लोग लग्जरी आइटम से रिलेटेड काम करते हैं उनके लिए मंगल और बुध का गोचर आपकी नेटवर्किंग बढ़ाने वाला होगा और आपको दूसरे सोर्सेज से बहुत सारे नई चीजें या नए क्लाइंट्स मिलने की उम्मीद दिखाई दे रही है। तुला राशि वालों को फरवरी माह में भगवान शिव के साथ शक्ति की भी आराधना करनी चाहिए, यानी जब जब आप भगवान शिव की आराधना करें उस समय मां शक्ति का मंत्र जरूर पढ़ें और साथ ही आपको दुर्गा चालीसा का पाठ भी करना चाहिए, इससे आपके पराक्रम में भी वृद्धि होगी। वृश्चिक राशि के लिए फरवरी माह नई लर्निंग के साथ अपने पराक्रम में वृद्धि का भी है। आप अपने आप में एक नई ऊर्जा और नई चेतना का प्रवाह इस माह में देख सकते हैं। यदि आप बहुत लंबे समय से किसी चीज को लेकर कोशिश कर रहे हैं या प्रयास करते जा रहे हैं और उसके परिणाम नहीं मिले हैं तो फरवरी में आप देखेंगे ये माह रिजल्ट ओरिएंटेड है, यानी आपके पुराने किए हुए काम का भी इस महीने में आपको रिजल्ट मिल सकता है। लेकिन इसके साथ ही आपको आगे बढ़ते जाना है। यदि आप पीछे की तरफ चीजों को देखेंगे और उसके लिए क्रोधित होंगे, अपने रिश्ते भी खराब करेंगे और अपनी सिचुएशन आपके काम की जगह पर भी गड़बड़ हो सकती है। जितना ज्यादा पॉजिटिव रहेंगे ये माह आपको उतने अच्छे परिणाम देगा, क्योंकि ये पराक्रम में वृद्धि का समय है, इसीलिए नई चीजें सीखते जाइए और आगे बढ़ते जाइए। इसके साथ ही जो लोग नौकरी पेशा हैं ऐसे लोगों के प्रमोशन के योग तो दिखाई दे रहे हैं। आपके काम से बहुत लोग खुश होंगे और आपको बहुत अच्छी शाबाशी या बहुत अच्छा मान सम्मान भी आपके काम की जगह पर मिल सकता है। व्यापार करने वालों के लिए ये समय किसी तरह से एक्सटेंशन का होगा, यानी आपने जिन चीज़ों को रोक कर रखा था पिछले समय में वो चीज़ें फिर से एक बार अपॉर्चुनिटी के रूप में आपके पास आएंगी और आप उसको बहुत अच्छे से यूटिलाइज भी करेंगे। विद्यार्थियों की बात करें तो वो एक नई ऊर्जा के स्रोत से पूरी तरह परिपूर्ण होंगे। आपको अच्छे परिणाम इस माह में मिलेंगे, आपकी पुरानी पढ़ाई के भी, और नई तरह की एक डिसिप्लिन आप खुद से फॉलो करने की कोशिश करेंगे। ये माह आलस करने वाले जितने भी लोग वृश्चिक राशि के हैं उनके लिए खतरनाक साबित हो सकता है। यदि आपने कर्म में परफॉर्म नहीं किया तो मंगल के नेगेटिव परिणाम भी आपको झेलने पड़ेंगे। ऐसे सभी लोग हनुमान जी की साधना के साथ साथ भगवान शिव को शहद का भोग यदि लगाना शुरू करते हैं या शहद से उनका अभिषेक करते हैं तो उनके लिए जीवन में बहुत सारी चीजें पॉजिटिव होगी और स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, क्योंकि वृश्चिक राशि वालों के लिए ब्लड से जुड़ी हुई, बीपी से जुड़ी हुई, नर्वस सिस्टम से जुड़ी हुई कोई परेशानी इस माह में खड़ी हो सकती है और उसका निवारण आप भगवान शिव की आराधना शहद से करके कर सकते हैं। धनुराशि वालों के लिए फरवरी में कुछ बड़े निर्णय लेने का समय आ गया है। आप जिन चीजों को टाल रहे थे वो चीजें बार-बार आपके सामने आएगी और उन चीजों का निर्णय भी आपको लेना पड़ेगा। धन संपत्ति से जुड़े हुए कोई बड़े लिटिगेशन के फैसले भी इस महीने में आपके सुलझ सकते हैं। इसके साथ ही जमीन से जुड़े हुए चीजों में आपको बड़े फायदे होंगे। यदि रियल स्टेट में आपका इन्वेस्टमेंट है या शेयर मार्केट से रिलेटेड चीजें हैं तो उसमें आपको गेन दिखाई देगा। साथ ही संपत्ति को आप नए सिरे से नई जगह पर इन्वेस्टमेंट के लिए भी लगा सकते हैं। जो लोग नौकरी कर रहे हैं उनके लिए यह समय बहुत अच्छा होगा, क्योंकि आपको 3 से 4 जगहों से बड़े अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी और जिनको आप लेने के बारे में विकल्प के रूप में सोचेंगे, जो निर्णय लेंगे वो सही होगा, क्योंकि बुद्धि के देवता बुध मकर में जो प्रवेश कर रहे हैं वो आपके लिए बहुत पॉजिटिव होगा। आपके एलिमेंट वाइज भी ये माह आपके लिए बहुत अच्छा है, स्थिरता वाला होगा। आप जिस चीज को लेके बहुत लंबे समय से दुविधा में हैं, ये करें या नहीं करें, से इस माह आप निकल जाएंगे, सही गाइडेंस मिलेगा। अपने गुरुओं का साथ लेकर चलिए तो ये माह व्यवसाय और नौकरी दोनों के साथ साथ रिश्तों के लिए भी बहुत अच्छा रहने वाला है। रिश्तों में आपने यदि अपने क्रोध पर नियंत्रण नहीं किया और अपने रिश्तों में बहुत ज़्यादा ओवर एक्सपेक्टेशन की स्थिति रखी तो आपके अच्छे खासे चलते हुए रिश्ते भी खराब हो सकते हैं और विवाद की स्थिति इस माह में उत्पन्न हो सकती है, जो आपको मानसिक रूप से लंबे समय परेशान रखेगी। धनु राशि वाले स्टूडेंट्स के लिए भी ये समय बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस माह में कोई बड़ी अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेंगी और जिसका फायदा आप बखूबी उठा भी पाएंगे। हेल्थ से रिलेटेड कमर दर्द या पीठ के दर्द की समस्या इस माह आपको परेशान कर सकती है। धनु राशि वालों के लिए भगवान शिव की आराधना इस माह में बहुत कारगर साबित होगी। आप भगवान शिव का पंचामृत से अभिषेक जितना ज्यादा हो सके कीजिए, इससे आपके जीवन में सुख समृद्धि स्वास्थ्य बना रहेगा। आपके लिए गए निर्णय आपके लिए भविष्य में भी बहुत ज्यादा पॉजिटिव होंगे। फरवरी माह मकर राशि वालों के लिए तो बहुत ही खास चीजें लेकर आया है, क्योंकि जो दो बड़े ग्रहों का प्रवेश जो हमारे जीवन के डेली लाइफ में सीधे इंपैक्ट करते हैं वो मकर राशि में हो रहा है। जैसे मैंने बताया कि मंगल और बुध का फरवरी माह में पूरा समय मकर राशि में रहने वाला है। एक ग्रह जो फायर एलिमेंट है, ये कई तरह से नई ऊर्जाएं मकर राशि वालों को देगा, या जो आप लोग बहुत लंबे समय से अपना विचार कर रहे हैं कि कल कर लेंगे, बाद में कर लेंगे, वो सारी चीजें इस माह में निकल जाएंगी और आप उन चीजों को एक्टिवेट कर लेंगे। यदि आपने थोड़ा सा अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस और अपने नियमों को बनाकर काम कर लिया तो ये माह बहुत ही अच्छे परिणाम देगा। खास करके उन सभी लोगों को मकर राशि वाले जो व्यवसाय में कोई नई यूनिट खोलने जा रहे हैं, एक्सपांशन करने वाले हैं, फैक्ट्री से रिलेटेड कोई आप डिसीजन लेने वाले हैं, ऐसे सभी लोगों के लिए मकर राशि वालों के लिए ये माह बहुत ही अच्छा होने वाला है। नौकरी से जुड़े हुए लोगों के लिए तो ये एक स्काई रॉकेट जंप की तरह हो सकता है। यदि आपने पहले से किसी चीज की तैयारी करके रखी है और आप सोच रहे इस तरह का जॉब मेरा होना चाहिए, ये प्रोफाइल होनी चाहिए और ये सैलरी होनी चाहिए, दोनों का एक अच्छा मजबूत कॉम्बिनेशन फरवरी के माह में जो भी आप डिसीजन लेंगे वो आपको अगले माह में दिखाई देने लग जाएगा। लेकिन आपने यदि इन चीज़ों पे काम ही नहीं किया है बहुत लंबे समय से, तो उसको लेके आपको थोड़ा नेगेटिव फीलिंग इस माह में आ सकती है, क्योंकि दोनों ग्रह बहुत ही प्रभावशाली हैं और आपने इनके अकॉर्डिंग यदि अपने कर्मों को डिजाइन नहीं किया तो वहां जाके आपको एक परेशानी का सामना करना पड़ेगा। ऐसे लोग मकर राशि वाले दोषारोपण का शिकार भी हो सकते हैं, यानी आपने ये नहीं किया, आपको ये काम इस तरह से करना चाहिए था, ऐसे सेंटेंस मकर राशि वालों को सुनने को मिल सकते हैं आपके काम की जगह पे भी और रिश्तों में भी। ऐसे जो भी लोग पारिवारिक सदस्य या पारिवारिक बड़े परिवारों के साथ रहते हैं उनके लिए ये समय ज्वाइंट फैमिली में एंजॉय मोमेंट्स का भी रहेगा, क्योंकि कहीं बाहर जाने की तीर्थ यात्रा की भी तैयारी मकर राशि वालों को इस माह करने की जरूरत पड़ेगी। बड़ी यात्राओं के योग भी मकर राशि के बन रहे हैं, इसीलिए आप जितना हो सके अपने स्वास्थ्य का भी बहुत ध्यान दीजिए। छोटी मोटी एलर्जी से यदि बचते हैं, भीड़ भाड़ में जाने से आप बचेंगे तो आपके लिए ये समय बहुत अच्छा होगा, क्योंकि ये माह स्वास्थ्यवर्धक भी है। जो भी मकर राशि वाले लोग हैं, यदि आप गणपति जी की और हनुमान जी की आराधना करते हैं पूरे माह, तो ये माह आपके लिए बहुत सारे स्वर्णिम अवसर भी लेकर आया है। उन सभी को इनकैश करने का समय है, प्रॉपर्टी खरीदने का समय है। गृहिणियों के लिए अपने घर की साज सज्जा के अलावा भी कुछ नई क्रिएटिव एक्टिविटी में दूसरे लोगों को भी शामिल करने का समय है। शिव चालीसा का पाठ यदि आप पूरे माह करते हैं तो ये नए सुख समृद्धि में आपके वृद्धि करेगा। कुंभ राशि के लिए फरवरी माह प्रोफेशनल लाइफ में उतार चढ़ाव के साथ ही विचारों में समृद्धि वाला होगा, यानी आप बहुत ही पॉजिटिव फील तो करेंगे, लेकिन आपको प्रोफेशनल लाइफ में कुछ समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है, जिनको आप मंथ एंड में पूरी तरह सॉल्व कर लेंगे। इसीलिए आप जो भी परिवर्तन होते हैं उसके लिए तैयार रहिए, साथ ही किसी तरह की भी नेगेटिविटी अपने अंदर मत आने दीजिए, क्योंकि जो भी चीज आप चुनेंगे उसके पॉजिटिव रिजल्ट आपको डेफिनेटली इसी मंथ के एंड में मिल जाएंगे। खास बात यह भी है कि जो लोग नौकरी के लिए कुछ ट्रैवलिंग करने की प्लानिंग कर रहे हैं या ट्रैवलिंग पहले से करनी पड़ रही है, ऐसे लोगों को बड़े फायदे होंगे। वहीं व्यवसाय करने वालों के लिए इन्वेस्टमेंट में कुछ लॉसेस भी शुरुआत में दिखाई दे रहे हैं जो बाद में रिकवर हो जाएंगे। इसीलिए कोई बड़े इन्वेस्टमेंट 15 फरवरी तक ना करें तो बेहतर होगा। उसके बाद की स्थिति बहुत अच्छी दिखाई दे रही है। यदि बड़े खरीदी के बारे में भी आप सोच रहे हैं तो 15 फरवरी के बाद से आपका समय बहुत अच्छा है। मंगल और बुध का परिवर्तन इस राशि को और ज्यादा समृद्ध बनाएगा विचारशीलता के लिए, यानी आप अपने आप को तो पॉजिटिव लेंगे ही, साथ ही आपके आसपास भी आप ज्ञान की वृद्धि करने वाले हैं।
आप कितनी भी मुसीबत में होकर दूसरों की सहायता करेंगे और आपका ये पॉजिटिव एटीट्यूड इस माह में आपके लिए एक बहुत बड़े असेट के रूप में सामने आएगा। हेल्थ से जुड़ी हुई कोई पुरानी समस्या इस माह में थोड़ी सी उभर सकती है, लेकिन उसका भी सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। कुंभ राशि वाले सभी लोगों को इस माह में बजरंग बाण का पाठ करना चाहिए और भगवान शिव को दूध, जल और काला तिल एक चुटकी मिलाकर अर्पित करना चाहिए अपनी सारी मनोकामनाओं के साथ। मीन राशि वालों के लिए फरवरी माह में कुछ नए इंक्रीमेंट और नई घोषणाओं के साथ आपके जीवन में नई वृद्धि के योग दिखाई दे रहे हैं। राशि परिवर्तन ग्रहों का इतना मजबूत होगा कि आपके लिए गए सारे निर्णय बहुत अच्छे साबित होंगे। इसके साथ साथ ही जो लोग नौकरी के लिए ट्रैवल करना चाहते हैं, ऐसे लोगों को नए मौके मिलेंगे और स्थान परिवर्तन के योग भी बन रहे हैं फरवरी के एंड में, और रिजल्ट आपके बहुत अच्छे आने वाले हैं स्टूडेंट्स के लिए खास करके, क्योंकि मेहनत आप करेंगे उतने अच्छे परिणाम मिलेंगे। डिस्ट्रक्शन से बचना चाहिए, खास करके मीन राशि वाले जो भी स्टूडेंट्स प्रेम संबंधों में बहुत लंबे समय से परेशान हो रहे हैं या रिश्ते खराब होने की वजह से ओवर थिंकिंग में, ऐसे लोगों को थोड़ा सा स्थिरता की जरूरत इस माह में पड़ेगी। व्यवसाय में आपके लिए गए डिसीजन एक्सपांशन पर जाएंगे और आपके सारे डिसीजन सफल होने से आपको आपके स्टाफ से और आपके परिवार में बहुत मान सम्मान मिलने वाला है। आपके पार्टनर के साथ थोड़ी नोकझोंक आपकी हो सकती है इस माह में, जो आपके रिश्तों में थोड़े बदलाव देखने को मिलेंगे और ये आपको हृदय से दुखी भी कर सकते हैं, इसलिए अपने शब्दों पर, भावनाओं पर नियंत्रण रखेंगे तो बहुत अच्छा होगा। स्वास्थ्य से जुड़ी हुई कोई बहुत विशेष परेशानी नहीं, लेकिन छोटे मोटे इन्फेक्शन की समस्या से इस बार आपको जूझना पड़ सकता है। इसके लिए जितना हेल्दी रूटीन आप रखेंगे उतना अच्छा है। इस माह में उपाय के तौर पर आपको दुर्गा चालीसा के साथ साथ शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए। पूरे माह यदि आप दोनों चालीसा पढ़ते हैं तो आपके लिए बहुत सारी परेशानियां स्वतः ही समाप्त हो जाएंगी और बहुत सकारात्मकता आपके जीवन में बढ़ेगी। ग्रहों के होने वाले राशि परिवर्तन और आपके जीवन पर पड़ने वाले इस प्रभाव को विस्तार से जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि सारी राशियों के साथ सारे ग्रहों की पूरी जानकारी आपको यहीं पर पूरी तरह से मिलेगी। ओम नमः शिवाय, जय श्री राम।